हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Shubh online classes में। हम कर रहे हैं पीजीटी एग्ज़ाम 2011 से रिलेटेड एग्जामिनेशन सीरीज, जिसके चार वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है। इसका पांचवा वीडियो है और इसमें मैंने कवर किया है दस क्वेश्चंस को। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है रिपोर्टरी रिलेशन रिलेटेड टू, जिसको हिंदी में बोला जाता है प्रतिष्ठात्मक संबंध संबंधित है। Option A physical barrier, option B personal barrier, option C organisation barrier, option D emotional barrier. तो यहाँ पे जब हम रिपोर्टरी रिलेशन की बात करते हैं तो ये रिलेटेड करता है किससे? इमोशनल से, क्योंकि जो इमोशनल होता है वो जो बिजनेस का ऑब्जेक्ट होता है उसको, उस ऑब्जेक्ट को पूरा करने में वो एक अवरोधक का काम करता है, यानी बाधक का काम करता है। तो यहाँ इमोशनल बैरियर इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है which is not the principle of effective communication, प्रभावशाली संचार का कौन सा सिद्धांत नहीं है? Option A principle of clarity, जिसको बोला जाता है स्पष्टता का सिद्धांत। Option B principle of completeness, जिसको बोला जाता है पूर्णता का सिद्धांत। ऑप्शन सी है प्रिंसिपल ऑफ अटमोस्ट ट्रूथ, जिसको बोला जाता है परम विश्वास का सिद्धांत। और ऑप्शन डी है प्रिंसिपल ऑफ कर्टसी, जिसको बोला जाता है नम्रता का सिद्धांत। तो यहाँ मैं बताना चाहूँगा, जब हम इफेक्टिव कम्युनिकेशन करते रहते हैं तो उस जो वो जो प्रिंसिपल है उसमें तीन बातें होती हैं। सबसे होती है प्रिंसिपल ऑफ क्लैरिटी, दूसरा है प्रिंसिपल ऑफ कंप्लीटनेस और तीसरा है प्रिंसिपल ऑफ अटमोस्ट ट्रूथ। तो ये तीनों बातें होती हैं, लेकिन आपसे क्या करा which is not the principle, तो इसमें से कौन सा आपका प्रिंसिपल नहीं है? तो नम्रता वाला, यानी प्रिंसिपल ऑफ कर्टसी इसका पार्ट नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है what is the type of interest on debenture business. तो यहाँ पे जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स है वो बिजनेस के लिए क्या है, यानी आहरण पर ब्याज व्यवसाय के लिए क्या है? ऑप्शन ए प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस, जिसको बोला जाता है प्रारंभिक व्यय। ऑप्शन बी है कैपिटल प्रॉफिट, पूंजीगत लाभ। ऑप्शन सी है प्रॉफिट और ऑप्शन डी है लॉस। तो यहाँ पे जब मैं बात करता हूँ इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की, तो ये बिजनेस के लिए प्रॉफिट होता है, क्योंकि फर्म ने अपने ही पार्टनर को ड्राइंग्स करने के लिए दिया हुआ है अपने ही कैपिटल से, और उसके बदले में वो क्या ले रहा है, उसी से इंटरेस्ट भी कवर कर रहा है। तो ये बिजनेस का क्या है, प्रॉफिट है। तो ऑप्शन सी इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है what is the meaning of standard cost, प्रमाप लागत का आशय है। ऑप्शन ए एक्चुअल कॉस्ट, जिसको बोला जाता है वास्तविक लागत। ऑप्शन बी एस्टिमेटेड कॉस्ट, यानी अनुमानित लागत। ऑप्शन सी है प्रीफिक्स्ड एट स्पेसिफिक बेसिस, वैज्ञानिक आधार पर पूर्व निर्धारित लागत। और ऑप्शन डी है प्रीफिक्स्ड कॉस्ट एट एस्टिमेटेड, यानी अनुमानों पर पूर्व निर्धारित लागत। तो यहाँ पे जब हम बात करते हैं स्टैंडर्ड कॉस्टिंग की, तो स्टैंडर्ड कॉस्टिंग जो होती है वो वैज्ञानिक आधार पर पूर्व निर्धारित लागत होती है, यानी pre fixed at scientific basis पे होती है। तो ऑप्शन सी इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, cost which are entered in books before profit making but after their expenditure are called. लागतें जो व्यय होने के बाद किंतु लाभ प्राप्ति से पूर्व पुस्तकों में लिख दी जाती हैं क्या कहलाती हैं? ऑप्शन ए कुल लागत जिसको बोलते हैं total cost, option B standard cost जिसको प्रमापित लागत बोला जाता है, ऑप्शन सी असमाप्त लागत यानी अनएक्सपायर्ड कॉस्ट, और ऑप्शन डी है एस्टिमेटेड कॉस्ट यानी अनुमानित लागतें। तो लागतें जो व्यय होने के बाद किंतु लाभ प्राप्ति से पूर्व पूर्व पुस्तकों में लिख दी जाती हैं उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं अनएक्सपायर्ड कॉस्ट यानी असमाप्त लागत उसको कहा जाता है। तो राइट ऑप्शन होगा option number C. Question number six है, ई COMMERCE मीन्स, ई COMMERCE का मतलब क्या होता है या ई COMMERCE से क्या अभिप्राय है? Option A economic commerce, option B electric commerce, option C engineering commerce और ऑप्शन डी है इलेक्ट्रीफाइड COMMERCE. तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा option number B, that is electronic commerce. तो ई COMMERCE से क्या अभिप्राय क्या हुआ? Electronic commerce. नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, goods lost in transit is an overhead, यानी मार्ग में माल की क्षति एक उपरव्यय है किसके लिए? ऑप्शन ए सेल्स यानी बिक्री के लिए, ऑप्शन बी फैक्ट्री यानी कारखाना के लिए, ऑप्शन सी ऑफिस यानी कार्यालय के लिए और ऑप्शन डी डिस्ट्रीब्यूशन यानी वितरण के लिए। तो जब भी हम बात करते हैं गुड्स लॉस्ट इन ट्रांजिट तो ये हमारे लिए कौन सा है? डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड होता है, यानी लास्ट वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, तो option number D. Question number eight है, on liquidation of company first payment in respect of, company के समापन पर सबसे पहले भुगतान किया जाता है। ऑप्शन ए लिक्विडेटर रिम्यूनरेटर जिसको बोला जाता है निस्तारक के पारिश्रमिक का, ऑप्शन बी लीगल एक्सपेंसेज यानी कानूनी व्ययों का, ऑप्शन सी प्रेफरेंशियल क्रेडिटर जिनको पूर्वाधिकार लेनदार कहा जाता है, और ऑप्शन डी है समापन के व्ययों का, लिक्विडेटर एक्सपेंसेस को। तो जब भी कंपनी का लिक्विडेशन होता है तो उसमें जो एक्सपेंसेस होते हैं उनको किस तरीके से पेमेंट किया जाता है, यानी जो भी पेमेंट करनी है उनको किस तरीके से कर किया जाता है वो समझ लीजिए। सबसे पहले जो समापन का व्यय होता है वो एक्सपेंसेज होगा, उसके बाद निस्तारक का पारिश्रमिक होगा, उसके बाद कानूनी व्यय होगा और उसके बाद पूर्वाधिकार लेनदार होंगे। तो यहाँ पे जो इनका क्रम है वो ये है, यानी समापन का जो व्यय होगा वो सबसे पहले पेमेंट किया जाएगा। तो समापन का व्यय का ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन नंबर डी यानी लिक्विडेटर एक्सपेंसेस। तो ये ऑप्शन नंबर डी इसका सही ऑप्शन हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, the scope of business economic don't cover, व्यावसायिक अर्थशास्त्र के क्षेत्र में शामिल नहीं है। ऑप्शन ए डिमांड फोरकास्ट, जिसको कहा जाता है मार्ग, मांग पूर्वानुमान। ऑप्शन बी प्राइसिंग डिसीजन, जिसको बोला जाता है मूल्य निर्धारण निर्णय। ऑप्शन सी इन्वेस्टमेंट अप्रेजल, जिसको बोला जाता है विनियोग प्रबंधन निर्णय। और ऑप्शन डी है डिविडेंड प्राइसिंग, यानी डिविडेंड डिसीजन, जिसको बोला जाता है लाभांश निर्णय। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा आपका व्यावसायिक अर्थशास्त्र के क्षेत्र में लाभांश का जो निर्णय है वो शामिल नहीं होता, यानी डिविडेंड डिसीजन जो है वो इसमें इन्वॉल्व नहीं होता है। तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, which of the following is called business economist. आपको बताना है निम्नलिखित में से किसे व्यावसायिक अर्थशास्त्री कहते हैं। ऑप्शन ए कंपनी सेक्रेटरी, जिसको कहते हैं कंपनी सचिव। ऑप्शन बी है लेसन ऑफिसर, जिसको कहते हैं संपर्क अधिकारी। ऑप्शन सी है इकोनॉमिक एडवाइजर, यानी आर्थिक सलाहकार। और ऑप्शन डी है लेखा नियंत्रक, यानी अकाउंट्स कंट्रोलर। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा option number C economic adviser. Economic adviser को हम क्या कहते हैं, बिजनेस इकोनॉमिस्ट के नाम से भी जानते हैं। तो राइट ऑप्शन इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो ये था दस क्वेश्चन का एक छोटा सा वीडियो जो 2011 के जो एग्ज़ाम थे, 2011 की जो वैकेंसी आई थी, जिनके पेपर 2016 में हुए थे, उससे रिलेटेड ये 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उम्मीद है आपकी नॉलेज को इन्हांस करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my channel.